Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। आर्ट एंड कल्चर के current affairs के रिवीजन का ये हमारा छठा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम फरवरी महीने के आर्ट एंड कल्चर के current affairs को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके current affairs और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ हैं इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 current affairs के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot only I S dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot only I S dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate only I S dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
पुनौरा धाम के बारे में है। स्टेट गवर्नमेंट ऑफ बिहार ने मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म को रिक्वेस्ट किया था कि पुनौरा धाम को रामायण सर्किट का, रामायण सर्किट ऑफ स्वदेश दर्शन स्कीम का हिस्सा बना दिया जाए। जो पुनौरा धाम है उसे कुछ समय पहले प्रसाद स्कीम के तहत भी लाया गया था मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। जो पुनौरा धाम है ये बर्थ प्लेस माना जाता है माता सीता का। 10 एकड़ में ये पूरा एरिया फैला हुआ है पुनौरा गांव में, जो कि आपको सीतामढ़ी टाउन के 5 किलोमीटर पश्चिम की ओर मिलेगा। यहाँ पर हमें राम जानकी मंदिर भी मिलता है और एक पॉन्ड मिलता है जिसका नाम है सीताकुंड, और एक हॉल भी है। प्रसाद स्कीम की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म है national mission on pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive. Ministry of tourism ने 2014-15 में इसे लॉन्च किया था, तब इसका नाम सिंपली प्रसाद हुआ करता था, यहाँ पे एच नहीं था, that represents heritage. बाद में इसमें एच ऐड किया गया 2017 में और इसे एक नेशनल मिशन का फॉर्म दे दिया गया और तब नाम बदल के रख दिया गया national mission on pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive. Objective यही है कि जो पिलग्रिमेज डेस्टिनेशंस हैं उन्हें आइडेंटिफाई करके उनका होलिस्टिक डेवलपमेंट किया जाए।
रिजुविनेशन और स्पिरिचुअल ऑगमेंटेशन किया जाए इंपॉर्टेंट पिलग्रिमेज साइट्स का। कम्युनिटी बेस्ड अप्रोच अपनाया जाए, लोगों को इन्वॉल्व किया जाए और अवेयर किया जाए इन साइट्स के बारे में। इसके अलावा हमें इस मैकेनिज्म को स्ट्रेंथन करना होगा कि जो इंफ्रा गैप है उसे हम फुलफिल कर सकें। बात करते हैं स्वदेश दर्शन स्कीम की। इस स्कीम को 2014-15 में लाया गया। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मतलब सारा का सारा पैसा केंद्र सरकार वहन करेगा। इसके माध्यम से हम जो भी टूरिस्ट सर्किट हैं उन्हें आपस में जोड़कर एक इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट की कोशिश कर रहे हैं ताकि एक मेजर इंजन बन सके जॉब क्रिएशन का। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म इसके लिए जो भी फाइनेंशियल असिस्टेंस रिक्वायर्ड है वो प्रोवाइड करवाती है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पंडित भीमसेन जोशी जी के बारे में है। उनकी हंड्रेथ बर्थ एनिवर्सरी पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने उनको याद किया। 1922 में रॉन गडक डिस्ट्रिक्ट जो है कर्नाटका का, वहां पर भीमसेन जोशी जी का जन्म हुआ था। ये 16 सिबलिंग्स थे जिनमें भीमसेन जी जोशी जी सबसे बड़े थे। इनके पिता का नाम गुरुराज जोशी और माता का नाम गोदावरी बाई था। इन्होंने बहुत ही यंग एज में अपना घर छोड़ दिया म्यूजिक की लालसा में और एक अच्छे गुरु की तलाश में। एक अच्छे गुरु की तलाश में वो धारवाड़ डिस्ट्रिक्ट में पहुंचे, जहां पर उनकी मुलाकात गुरु पंडित सवाई गंधर्व जी से हुई और उन्होंने उन्हें अपना गुरु मान लिया और उनके शिष्य बन गए। उसी दौरान उनकी मुलाकात गंगूबाई हंगल जी से भी हुई, जो कि सवाई गंधर्व जी की ही एक शिष्या थी। पंडित भीमसेन जोशी जी उन्हें प्यार से अक्का बुलाया करते थे। अक्का का मतलब होता है एल्डर सिस्टर, यानी कि बड़ी बहन। गंगूबाई जी भी एक प्रमुख सदस्य बन जाती हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक की, उन्हें भी अच्छी एक्सपर्टीज आ जाती है। ट्रेनिंग पाने के बाद पंडित भीमसेन जोशी जी ने अपना गंडा बंधन करवाया। गंडा बंधन के बारे में मुझे नहीं पता आपको पता है या फिर नहीं, लेकिन गंडा बंधन एक बहुत ही सिग्निफिकेंट प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से एक गुरु अपने शिष्य को ऑफिशियली एक्सेप्ट करता है। गंडा बंधन के बारे में देखिए, एक क्लासिकल म्यूजिक पे वेब सीरीज आई थी, बंदित बंदिश ऐसा करके कुछ नाम था उसका। उसमें गंडा बंधन के इस कॉन्सेप्ट को बड़ा एलोबरेट करके दिखाया गया था। धारवाड़ में उनका गंडा बंधन होता है, जहां पर Bhimsen Joshi ji ultimately later on settle down भी हो जाते हैं। जब ऑल इंडिया रेडियो ने धारवाड़ में 1950 में अपना स्टेशन ओपन किया तो जो इनॉग्रल सॉन्ग था वंदे मातरम का, उसे कई सारे लोगों ने गाया था, जिनमें पंडित भीमसेन जोशी जी थे, गंगूबाई हंगल जी थी, मल्लिकार्जुन मंसूर जी थे और बसवराज राजगुरु जी थे। भीमसेन जोशी जी ने सवाई गंधर्व म्यूजिक फेस्टिवल को भी ऑर्गेनाइज करवाया पुणे में। ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज रही। फर्दर इन्हें ख्याल सिंगिंग के लिए जाना जाता है। इनके कुछ पॉपुलर रेंडिशंस हैं जिसमें भजन और अभंग शामिल हैं। किस घराना से बिलोंग करते हैं? ये किराना घराना से बिलोंग करते हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के, और 2008 में इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया।
हमारा next article Chauri Chaura incident के जो 100 साल पूरे हुए हैं उसके बारे में है। इस दौरान हमारे प्राइम मिनिस्टर ने फ्रीडम स्ट्रगल में इन्वॉल्व हीरोज को ट्रिब्यूट पे किया। चौरी चौरा इंसिडेंट के बारे में जानेंगे और इसके रिजल्ट्स के बारे में भी जानेंगे। क्या हुआ था? 4 फरवरी 1922 का समय था जब वॉलंटियर्स जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का हिस्सा थे उन्होंने एक लोकल पुलिस स्टेशन की ओर प्रोसीड किया अपने मार्च के दौरान। उसके दौरान उनकी झड़प होती है पुलिस फोर्सेस के साथ। पुलिस उनके ऊपर फायर कर देती है। रिटेलिएशन में जो प्रोटेस्टर्स होते हैं, जो मूवमेंट का हिस्सा होते हैं, फ्रीडम फाइटर्स होते हैं, वो पुलिस स्टेशन को आग लगा देते हैं। कई सारे पुलिसकर्मी उसमें जल के मर जाते हैं। कुछ जो भागने की कोशिश करते हैं उन्हें भी भीड़ पीट कर मार देती है। जो चौरी चौरा, इसी पूरी घटना को चौरी चौरा इंसिडेंट के नाम से पुकारा जाता है। बैकग्राउंड इसका क्या रहा? महात्मा गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया 1 अगस्त 2020 को। मूवमेंट का बेसिक ऑब्जेक्टिव था ब्रिटिश गवर्नमेंट को प्रेशर में लाना और जो सेल्फ रूल है उसे अटेन करना। इसके माध्यम से हम फॉरेन गुड्स को बाइकआउट कर रहे थे। इसमें man made, machine made clothes को बाइकआउट करने की बात की जा रही थी। रूलर्स को असिस्ट नहीं करेंगे जो कंट्री को मिस रूल कर रहे हैं, एजुकेशनल या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस को बाइकआउट किया जाएगा। लेकिन इस क्रम को, मतलब ये जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चल रहा था तो चल ही रहा था, इन बिटवीन ये चौरी चौरा इंसिडेंट हो गया। इस इंसिडेंट में 172 लोगों को गिरफ्तार किया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई। लेकिन अल्टीमेटली केवल 19 लोगों को ही फांसी की सजा दी गई। महात्मा गांधी जी ने चौरी चौरा इंसिडेंट की इस किलिंग को कंडेम किया और चौरी चौरा सपोर्ट फंड भी उसके बाद क्रिएट किया गया। गांधी जी ने इसी बात से दुखी होकर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया। 5 दिनों का फास्ट भी रखा उन्होंने इस इंसिडेंट के बाद। उन्होंने ये कहा कि इस इंसिडेंट के लिए वो रिस्पॉन्सिबल हैं जिसमें कई सारे पुलिसकर्मियों की जान गई है। और उन्होंने फरवरी 12 1922 को नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस लेने की घोषणा कर दी। गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को आखिर वापस क्यों लिया? देखिए, कारण सिर्फ चौरी चौरा इंसिडेंट नहीं था। महात्मा गांधी जी एक बहुत ही वाइज नेशनलिस्ट थे। वो चाहते थे कि किसी भी बड़े मूवमेंट को तब तक रन किया जा सकता है जब तक कि वो नॉन वायलेंट हो, क्योंकि अगर आप वायलेंस करते हैं तो गवर्नमेंट के पास ज्यादा मशीनरी है वायलेंस करने के लिए और फिर प्रोटेस्टर्स को जान से मारा जाएगा। इस इंसिडेंट के बाद वो समझ गए थे कि अब ब्रिटिशर्स बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे और वो प्रोटेस्टर्स को बुरी तरीके से कुचलेंगे, उन्हें जान से मारा जाएगा, उनके ऊपर ओपन फायर किया जाएगा। And that was the reason कि उन्होंने इस मूवमेंट को वापस लेने का फैसला किया। वो चाहते थे कि पूरा मूवमेंट नॉन वायलेंट और पीसफुल बना रहे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। वो तो चाहते थे कि लोग गवर्नमेंट जॉब्स एंड टाइटल्स को छोड़ दें, गवर्नमेंट स्कूल्स में जाना छोड़ दें, ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन ना करें, टैक्सेस ना दें। वो वायलेंस नहीं चाहते थे, क्योंकि वायलेंस वाले मूवमेंट को आप बहुत लंबे समय तक लेकर नहीं जा सकते। And that was the reason कि गांधी जी ने चौरी चौरा इंसिडेंट के बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को रोक दिया। नेक्स्ट आर्टिकल सचिंद्र सान्याल जी के बारे में है।
अभी हाल ही में उनकी एटीएथ डेथ एनिवर्सरी पर उन्हें याद किया गया। ये हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के फाउंडर रहे थे, जो बाद में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन में कन्वर्ट हो गया था। इनका माध्यम, इनका मानना यह था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ अगर लड़ाई लड़नी है तो हमें आर्म्ड रेजिस्टेंस के फॉर्म में आगे बढ़ना होगा। ये रिवोल्यूशनरीज के जैसे कि चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह जी के मेंटोर भी रहे। उन्होंने उन्हें बताया कि रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को कैसे रन करना है कि वो प्रभावी रहें। रास बिहारी बोस जी के साथ मिलकर इन्होंने वायसराय हार्डिंग के ऊपर अटैक भी किया था, जिसमें वो घायल हो गया था जब वो नई नवेली कैपिटल जो दिल्ली बनाई गई थी कोलकाता से चेंज करके वहां पर विजिट करने वाला था। सान्याल जी गदर कॉन्स्पिरेसी में भी क्लोजली इन्वॉल्व थे और इसी वजह से उन्हें लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी दिया गया था और सेलुलर जेल में डाल दिया गया था। उन्हें ब्रिटिशर्स ने काकोरी कॉन्स्पिरेसी में भी शामिल होने के लिए पनिश किया था, because Kakori conspiracy में जो पैसा इंडियंस का उस ट्रेन के माध्यम से लेकर जाया जा रहा था उसे रिवोल्यूशनरीज ने लूट लिया था अपनी रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को कंटिन्यू रखने के लिए। 7 फरवरी 1942 में गोरखपुर की जेल में उनका निधन हुआ, उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अमसर एक्ट के बारे में है 1958 के। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर अभी हाल ही में प्लान बना रही है कि वो अमसर एक्ट ऑफ 1958 में कुछ अमेंडमेंट करेंगे। अमसर एक्ट है क्या? सबसे पहले तो इसका फुल फॉर्म क्या है? ए यानी कि ancient monument and archaeological sites and remains act, ये अमसर का फुल फॉर्म है। इसके माध्यम से एंशिएंट और हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स को या आर्कियोलॉजिकल साइट्स को हम प्रिजर्व करते हैं जो नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं। फर्दर आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस कैसे किए जाएंगे उस संबंध में ये रेगुलेशंस भी जारी करते हैं। इसे 2010 में अमेंड किया गया था, जिसके माध्यम से कुछ महत्वपूर्ण बदलाव किए गए कि अगर कोई मान लीजिए हिस्टोरिकल साइट है, कोई मॉन्यूमेंट है, तो उसके 100 मीटर का जो रेडियस है उसे हम डिक्लेयर कर देंगे प्रोहिबिटेड एरिया। मतलब यहाँ पर किसी भी प्रकार की ह्यूमन एक्टिविटी को अलाउ नहीं किया जाएगा, कंस्ट्रक्शन वगैरह कुछ नहीं हो सकता। और उसके बाद जो फर्दर 300 मीटर का और एरिया होगा उसे हम डिक्लेयर करेंगे रेगुलेटेड जोन और या रेगुलेटेड एरिया। यहाँ पर कौन सी एक्टिविटी होगी कौन सी नहीं होगी ये सरकार डिसाइड करेगी। तो ये अमसर एक्ट में बदलाव किए गए थे 2010 में। अमसर एक्ट में अभी अमेंडमेंट किया गया है या प्रपोज किया गया है, जिसमें सेक्शन 20 ए में बदलाव की बात की जा रही है, ताकि ये जो प्रोहिबिटेड एरिया है या फिर रेगुलेटेड एरिया है 100 मीटर वाला और 300 मीटर वाला, इसे फर्दर रैशनलाइज किया जाए। प्लान तो ये भी बन रहा है कि जो बहुत इंपॉर्टेंट साइट्स हैं उनके लिए एक्सपर्ट कमेटी का गठन कर दिया जाए, वो डिसाइड करे कि प्रोहिबिटेड एरिया कितना होना चाहिए, क्या 100 मीटर इनफ है, बल्कि इसे बढ़ाकर 500 मीटर करने की बात की जा रही है। ताजमहल जैसी जो साइट्स हैं उनके 500 मीटर के एरिया में कोई इंक्रोचमेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है, ताकि वो सही तरीके से बने रहें। इसके माध्यम से archaeological survey of India encroachment के अगेंस्ट में काम कर पाती है और जो साइट्स हैं उन्हें प्रिजर्व कर पाती है। श्री माधवाचार्य जी के बारे में है। अभी हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने श्री माधवाचार्य जी को माधव नवमी के अवसर पे दंडवत प्रणाम किया। That's why ये पर्सनालिटी न्यूज में आए। श्री माधवाचार्य जी का जन्म उडुपी में हुआ था।
1238 में, 1238 में विजयदशमी के दिन इनका जन्म हुआ था और उस समय इन्हें नाम दिया गया था वसुदेव। ये जो ट्रिनिटी यानी कि तीन फिलोसोफर्स हैं उनमें से एक माने जाते हैं, जो वेदों और पुराणों का जो समय था उसके काफी समय बाद इवॉल्व हुए। माधवाचार्य जी के अलावा इनमें दो हैं, शंकराचार्य जी और रामानुजाचार्य जी। इनकी जो फिलॉसफी है वो द्वैत की है, यानी कि डुअलिज्म की, मतलब एक होती है आत्मा और दूसरे होते हैं परमात्मा। जो अद्वैतवाद है वो ये कहता है कि आत्मा और परमात्मा एक ही होते हैं, अलग-अलग नहीं होते। लेकिन इनका मानना है कि आत्मा और परमात्मा दो एंटिटीज हैं, दो अलग-अलग एग्जिस्टेंस हैं। अच्युत प्रेक्ष जी, जो कि उन्होंने ही माधव, ये जो वर्ड है जो श्री माधवाचार्य जी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये टाइटल उन्हें दिया था और इसी नाम से ही काफी ज्यादा फेमस भी हुए। इनके लिटरेरी वर्क में इनकी जो एक फिलॉसफी है जिसे इन्होंने तत्ववाद कहा था, वो बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हुई। इसे पॉपुलरली द्वैतवाद ही कहा जाता है, जहां पर इनके कुछ और भी रचनाएं रही, जैसे कि गीता भाष्य, ब्रह्मसूत्र भाष्य, अनुभाष्य, कर्म निर्णय, विष्णु तत्व निर्णय। इसके अलावा जो द्वैत फिलॉसफी है उसमें कुछ बेसिक बातें हैं, जैसे कि श्री शंकराचार्य की जो फिलॉसफी थी मायावाद की, उसके तहत वो जगत मिथ्या ऐसा कहते थे। उनके अकॉर्डिंग जो हमारी वर्ल्डली लाइफ है वो एक इल्यूजन है और अल्टीमेटली हमें उस परम ब्रह्म में विलीन हो जाना है। लेकिन जो द्वैत की फिलॉसफी है वो इस दुनिया को इल्यूजन नहीं मानती, वो इसे रियल मानते हैं। उनका ये मानना है कि सोल इस वर्ल्ड से जुड़ा हुआ है, मतलब आत्मा इस दुनिया से संबंधित है इग्नोरेंस के माध्यम से, जो हमारी अज्ञानता है वही हमें इस दुनिया से जोड़कर रखती है। मतलब ये दुनिया इल्यूजन नहीं है बल्कि सच्चाई है। द्वैत फिलॉसफी में उनका ये मानना है कि अंतिम रूप में हमें इस दुनिया में जो इग्नोरेंस है जिससे हम जुड़े हुए हैं उससे खुद को मुक्त करना है और श्री हरि में जाकर विलीन हो जाना है, जो अंतिम परम ब्रह्म है उनमें विलीन हो जाना है। श्री हरि तक पहुंचने के लिए जो रास्ता हमें अपनाना होगा वो होगा भक्ति का, और कोई रास्ता नहीं है उन तक पहुंचने का। और भक्ति को करने का जो सबसे अच्छा तरीका है वो है मेडिटेट करना, ध्यान लगाना। ध्यान लगाने के लिए किसी भी व्यक्ति को अपने मन को पूरी तरीके से साफ करना होगा और खुद को इस दुनिया से डिटैच करना होगा, अलग करना होगा। और इसमें जो सेक्रेड टेक्स्ट हैं, जो पवित्र ग्रंथ हैं, उन्हें पढ़कर हमें मदद मिलती है।
तो ये द्वैत फिलोसफी का कोर प्रिंसिपल है जिसे बहुत ही ब्रीफली यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल तिलका मांझी जी के बारे में है। कई सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर्स हैं जिनके बारे में हमें जानकारी होती ही नहीं है, एंड I think कि तिलका मांझी उनमें से एक होंगे जिनके बारे में मे भी आपने इसके पहले ना सुना हो या बहुत बेसिक जानकारी आपको हो। टू सेवेंटी सेकेंड बर्थ एनिवर्सरी रही अभी हाल ही में, तो उन्हें याद किया गया। तिलका मांझी, इन्होंने संथाल हूल को 1784 तक लीड किया। संथाल हूल का मतलब यहाँ पे प्रोटेस्ट है जो एक्सप्लॉइटेटिव ब्रिटिशर्स की पॉलिसी के खिलाफ था। 1770 में संथाल रीजन में सीवियर फेमाइन आया, लोगों के पास खाने को कुछ नहीं था, लोग परेशान थे। तिलका मांझी जी ने ब्रिटिशर्स के ट्रेजरी को लूट लिया और जो भी लोग गरीब थे, जरूरतमंद थे, उनमें वो पैसा बांट दिया। इससे लोगों के पास कुछ खाने को हो गया। इससे तिलका के साथ कई सारे और लोग मिल गए। उन्होंने तिलका जी की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाया और एक काइंड ऑफ रेबेलियन स्टार्ट हुआ। उन्होंने संथाल हूल की शुरुआत की, ब्रिटिशर्स और उनके अलाइज के खिलाफ एक लड़ाई छेड़ दी। 1771 से 1784 तक उनका यह स्ट्रगल चला और तिलका मांझी जी ने कभी भी सरेंडर नहीं किया। तिलका मांझी जी ने ऑगस्टस क्लीवलैंड के ऊपर भी अटैक किया, जो कि कंपनी का एडमिनिस्ट्रेटर था, और उसे बुरी तरीके से घायल कर दिया। इसके बाद अंग्रेज बहुत ही ज्यादा चिढ़ गए और उन्होंने मैसिव फोर्सेस का इस्तेमाल किया, तीरापुर फॉरेस्ट का पूरा एरिया घेर लिया तिलका मांझी जी को पकड़ने के लिए, लेकिन वो उन्हें पकड़ नहीं पाए। फाइनली 1784 में ब्रिटिशर्स ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। उन्हें कलेक्टर के रेसिडेंस जो भागलपुर में था वहां तक घोड़े से बांधकर घसीट कर ले जाया गया। वो खून से लथपथ हो गए, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स ने उन्हें एक बरगद के पेड़ से फांसी से लटका दिया और इस प्रकार वो शहीद हो गए। लेकिन उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा देश की आज़ादी में, उसे हमें याद ज़रूर रखना चाहिए। एग्जाम में आ सकता है, आप इस बात को इस आधार पर भी याद रखिएगा।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मादारम जठारा फेस्टिवल के बारे में है। ये अर्थ का सबसे बड़ा ट्राइबल कॉन्ग्रीगेशन माना जाता है, जहां पर बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं और भारत में कुंभ मेले के बाद सबसे अधिक भीड़ या लोगों के एकत्रित होने वाला मेला माना जाता है। जो मदारम जठारा ये फेस्टिवल है, इसे समक्का सरलम्मा जठारा भी कहा जाता है। इसमें समक्का माँ का नाम है और सरलम्मा उनकी बेटी है। इन्होंने बेसिकली समक्का और सरलम्मा जी ने, जो उस समय काकातीय किंगडम के राजा थे, उनके खिलाफ लड़ाई लड़ी थी 12वीं शताब्दी में, जब उन्होंने ड्रॉट के बावजूद टैक्सेस इंपोज कर दिए थे। तो इनके जो पति थे समक्का जी के, वो एक चीफटेन थे, लोकल चीफ थे, उन्होंने टैक्स देने से मना कर दिया, तो रूलर ने उनके ऊपर अटैक कर दिया। उन्हें कुछ समय बाद उनकी मृत्यु भी हो गई लड़ते हुए। उसके बाद समक्का और सरलम्मा जी ने लीड लिया और काफ़ी लंबे समय तक वो उनसे लड़ती रही। बाद में वो जाके एक गुफा में शरण ले लेती है जब उन्हें ऐसा लगता है कि वो जीत नहीं पाएंगी। कुछ समय बाद जब गांव के लोग वहां पे जाते हैं तो उन्हें खूब सारा सिंदूर मिलता है। तो इससे लोगों ने एक मान्यता प्रचलित कर ली कि वो देवी के रूप में परिवर्तित हो गई या वो देवी का स्वरूप थी और उन्हें बचाने के लिए आई थी, उनके अधिकारों के लिए लड़ने के लिए आई थी। एंड दैट्स वाई उन्हीं को याद करते हुए ये पूरा ओकेशन देखा जाता है।
स्टेट ऑफ तेलंगाना में ये फेस्टिवल आपको देखने को मिलेगा। फर्दर एक फेयर या मेला भी देखने को मिलता है। दो साल में एक बार इसे ऑब्जर्व किया जाता है माघ यानी कि फरवरी के महीने में। सेकंड लार्जेस्ट फेयर माना जाता है आफ्टर कुंभ। इसे कोया ट्राइब के लोग ऑर्गेनाइज करते हैं और स्टेट फेस्टिवल 1960, 1996 में इसे डिक्लेयर कर दिया गया था तेलंगाना का। तेलंगाना, तेलंगाना की सरकार जो है और उनका जो ट्राइबल वेलफेयर डिपार्टमेंट है वो भी इसे होस्ट करता है। कोया ट्राइब की बात करें तो सदर्न इंडिया में पाई जाने वाली एक ट्राइब है जो कि आपको छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में भी देखने को मिल जाएगी। कोया ट्राइब के लोगों की लैंग्वेज सिंपल कोया लैंग्वेज है या कोया भाषा, जो कि ड्रेविडियन लैंग्वेज फैमिली का ही हिस्सा है। लाइवलीहुड के लिए ये कल्टीवेशन करते हैं, जगह पर सेटल होके अच्छे आर्टिशन होते हैं। बम्बू का इस्तेमाल करके बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, जैसे कि furniture, fencing, dust pan, basket. ये ज्वार, रागी, बाजरा और कुछ और मिलेट्स भी उगाते हैं आजीविका के लिए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल लद्दाख रीजन के लिए कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए हैं उनके बारे में है। स्नो स्कल्पचर्स बनाए जाएंगे लद्दाख में, जिससे कि टूरिस्ट अट्रैक्ट हो विंटर सीजन में, ऐसा भी प्लान बनाया गया। Further council of scientific and industrial research ने लेह बेरी को भी प्रमोट करने की बात कही, जो कि आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और लोग इसे काफ़ी पसंद करते हैं। वाइड रेंज में इससे लोगों को लाइवलीहुड की अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी अगर ये इनिशिएटिव अच्छे से रन किए जाएं तो। कमर्शियल कल्टीवेशन करेंगे तीन मेडिसिनल प्लांट्स के पंद्रह हजार फीट की ऊंचाई पे। इनमें एक बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिनल प्लांट है, वैसे तो लोकली लोग उसे सोला कहते हैं, लेकिन पॉपुलरली इसे संजीवनी बूटी कहा जाता है। संजीवनी बूटी का जो जिक्र है वो रामायण में मिलता है, जब हनुमान जी इसे लेकर आते हैं और लक्ष्मण जी की जान बचाते हैं। कुल मिला के जो सोला है इसके पास हाई लाइफ सेविंग और थेरेपेटिक प्रॉपर्टीज होती है, मतलब ये बीमारी को ठीक करने की क्षमता रखता है, इसीलिए लोग इसे संजीवनी बूटी कहा करते हैं।
कि अत्तुकल पोंगला फेस्टिवल के बारे में है। इस फेस्टिवल को जो कि केरला में मनाया जाता रहा है, इस बार नहीं मनाया जाएगा बिकॉज वहां पे स्ट्रिक्ट कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल्स फॉलो किए जा रहे हैं। हमें पता है कि फेस्टिवल्स में गैदरिंग्स होती हैं, गैदरिंग्स में बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं तो कोविड नाइन्टीन के फैलने का खतरा बढ़ जाएगा and that is the reason कि इस बार इस फेस्टिवल को रोक दिया गया। अत्तुकल पोंगला फेस्टिवल, सबसे पहले तो याद रखिएगा कि ये फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, केरला में। एक और खास बात है इस फेस्टिवल के बारे में, ये दुनिया का सबसे बड़ा कांग्रेगेशन है वुमेन का किसी भी फेस्टिवल के लिए। जैसे कि जब भी कोई त्यौहार होता है तो पुरुष और महिलाएं दोनों ही शामिल होते हैं, लेकिन यहाँ पर जितनी बड़ी संख्या में महिलाएं शामिल होती हैं उतना दुनिया के किसी भी फेस्टिवल में नहीं शामिल होती। ये फेस्टिवल एनुअली ऑब्जर्व किया जाता है। एक टेम्पल है केरला में, अत्तुकल भगवती टेम्पल, जो कि केरला के तिरुवनंतपुरम में आपको मिलेगा। वहीं पर यह फेस्टिवल मेजरली ऑब्जर्व किया जाता है। दस दिनों का ये फेस्टिवल होता है, जो कि मकरम या कुंभम जो महीना होता है उसी महीने में होता है। और कुरुथी थर्पनम की जो रात होती है उस दिन सेक्रीफिशियल ऑफरिंग्स भी की जाती हैं, जो डिवाइन पावर है उनके लिए, ठीक है।
जो नौवां दिन होता है वो काफी खास होता है इस फेस्टिवल का, जिस दिन अत्तुकल पोंगला महोत्सव मनाया जाता है। पोंगला जिसका मतलब होता है टू बॉयल ओवर। उस दौरान महिलाएं एक स्वीट प्रयासम बनाती हैं जिसे राइस, जैगरी, कोकोनट और प्लांटेन्स को टुगेदर, इन सभी लोगों को इकट्ठा पकाया जाता है, उसी से इसे तैयार किया जाता है। काइंड ऑफ स्वीट होती है you can say, जिसे गॉडेस भगवती को ऑफर किया जाता है। ये रिचुअल केवल महिलाएं ही परफॉर्म करती हैं, पुरुषों का इसमें कोई रोल नहीं होता। यहां पर जो अत्तुकल भगवती हैं उन्हें कन्नगी का इनकारनेशन यानी कि अवतार माना जाता है, जो कि शिल्पाधिकारम जो तमिल एपिक है उनकी सेंट्रल कैरेक्टर है। आपको पता होगा कि कैसे जो जब उनके साथ अन्याय होता है और उनके पति को मार दिया जाता है तो वो चेरा किंगडम में चली जाती हैं। तो चेरा किंगडम के लोग कन्नगी की मूर्ति बनाकर पूजा करते हैं, तो उन्हीं का अवतार माना जाता है अत्तुकल भगवती को। कन्नगी के बारे में अब जब, जब आप संगम लिटरेचर वगैरह पढ़ते हैं तो शिल्पाधिकारम की चर्चा होती है, उस दौरान आप ये कहानी भी पढ़ते हैं हिस्ट्री में। यहाँ पर एक प्रश्न है आपके लिए जो कि 2018 के यूपीएससी Prelims में पूछा गया था, जहां पर कुछ फेस्टिवल्स को उनके स्टेट के साथ अलाइन करना है। चपचार कुट फेस्टिवल मिजोरम, खोंजोम पर्व बैलेट मणिपुर, थांगता डांस सिक्किम। आपको बताना है कि कौन सा पेयर सही है और कौन सा नहीं है। सही जवाब आपको बताना है। यहां पर जो आपके लिए सही जवाब है that is B, यानी कि 1 एंड 2, ये पहला और दूसरा तो करेक्टली मैच्ड है, लेकिन तीसरा गलत है और इसका जवाब मैं आपको नहीं दूंगा क्योंकि आपने मे भी इसके बारे में पढ़ा हो। आप मुझे ये बताइए कमेंट बॉक्स में कि थांगता डांस अगर सिक्किम में नहीं होता तो फिर कहां पर होता है। बाकी इस सवाल का जवाब है बी, जो कि मैंने आपको बता भी दिया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चन्नावीर कन्वी जी के बारे में है। बहुत ही फेमस कन्नड़ पोएट रहे, क्रिटिक रहे और प्रोफेसर भी रहे। अभी हाल ही में उनका देहांत हुआ। वो अपनी सिंप्लिसिटी जो उनकी लाइफ की है उसके लिए जाने जाते हैं और उन्होंने रूरल एरिया को लेकर जो अपनी राइटिंग्स की, जो रूरल एरिया की मूल बातों को लोगों के सामने लेकर आई। 1928 से 2020 का, 2022 का इनका जीवन काल रहा। एक लंबा जीवन इन्होंने पाया। मेजर पोएट रहे कन्नड़ लैंग्वेज के। साहित्य अकादमी अवार्ड भी इनको मिला। इनका जो एक वर्क रहा जीव धवनी, जो कि पोएट्री है, जो इन्होंने 1981 में पब्लिश करी थी। 2011 में इन्हें साहित्य कला कौस्तुभा अवार्ड भी, कौस्तुभा अवार्ड भी दिया गया था। नेक्स्ट आर्टिकल नाबिन चंद्र सेन जी के बारे में है। उनकी वन सेवेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी पर उन्हें याद किया गया। ये एक रिवोल्यूशनरी बंगाली पोएट और राइटर रहे। इन्होंने बैटल ऑफ प्लासी और ब्रिटिशर्स के अराइवल को इंडिया में a night of eternal gloom कहा, मतलब अनिश्चित काल तक चलने वाला एक अंधेरा। हम एक अंधकार में चले गए इसके बाद। नाबिन चंद्र सेन जी का जो नॉवेल रहा भानुमति और मेमोयर ऑफ हिज ट्रेवल, जिसे वो प्रवासी पत्र कहते हैं, उससे उन्हें काफी फेम मिला। उनकी 5 वॉल्यूम की ऑटोबायोग्राफी है अमार जीवन माई लाइफ। वहाँ पे वो पॉलिटिक्स और सोशल एस्पिरेशंस जो बंगाली लिटरेटी की रहती है नाइनटीन सेंचुरी में, उसे पोर्ट्रे करते हैं। Next article Indian home rule society के बारे में है।
आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया जिसके माध्यम से आई एच आर एस को, जिसे लंदन में 18 फरवरी 1905 में फाउंड किया गया था, उसे याद किया गया, जिसने इंडिया में सेल्फ रूल की डिमांड को मजबूत किया। ऑर्गेनाइजेशन को फाउंड किया था श्यामजी कृष्ण वर्मा ने, ये फैक्ट याद रखिएगा, श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इसे फाउंड किया था। इसके म-, इसमें कई सारे और लोग भी शामिल रहे, जैसे कि बीकाजी कामा जी, दादाभाई नौरोजी जी और सरदार सिंह, सरदार सिंह जी, रावाजी एस आर राणा जी। ठीक है, तो ये सभी लोग इसमें शामिल रहे। इसका उद्देश्य, ये एक राइवल ऑर्गेनाइजेशन की तरह था। British committee of Indian National Congress, ये काइंड ऑफ लॉयलिस्ट थी, ये अपना लॉयलिस्ट ओपिनियन रखते थे कि हम ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ, मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ लॉयल हैं, खिलाफ नहीं है। तो जो इंडियन होम रूल Society थी वो उसके राइवल ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे काम करती थी ब्रिटेन में, जहां पर ये कंट्रेरी ओपिनियन दिखाते थे। इंडियन होम रूल Society एक मेट्रोपॉलिटन ऑर्गेनाइजेशन था जो कि ब्रिटेन में जो बाकी के इंस्टीट्यूशंस थे उन्हीं की तर्ज पे काम करता था। अपना रिटन कॉन्स्टिट्यूशन और बिल्कुल सेट एजेंडा होता था। इंडियंस ही केवल इसके मेंबर बन सकते थे, फॉरेनर्स को इसकी मेंबरशिप नहीं दी जाती थी। ये यंग इंडियन एक्टिविस्ट को रिक्रूट करते थे और क्लोज कॉन्टैक्ट मेंटेन करते थे इंडियन रिवोल्यूशनरीज के साथ। हमारे प्राइम मिनिस्टर जो वर्तमान में है नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने श्यामजी कृष्ण वर्मा के जो अवशेष थे, जो एशेस थी, उनको इंडिया वापस वो लेकर आए थे स्विट्जरलैंड से 2003 में, जब वो गुजरात के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे। आर्टिकल तारापुर मैसेकर के बारे में है। शहीद दिवस के रूप में याद किया जाएगा तारापुर मैसेकर को। बिहार की सरकार ने ये डिक्लेयर कर दिया है, जिसके दौरान 34 फ्रीडम फाइटर्स ने अपनी जान गंवाई थी। 15 फरवरी 1932 की ये बात है। कुछ यंग फ्रीडम फाइटर्स ने प्लान बनाया कि वो तारापुर में जो थाना है वहां पर तिरंगा झंडा लहराएंगे। ये एक रिएक्शन था क्योंकि गांधी इरविन पैक्ट फेल हो गया, महात्मा गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु जी को लाहौर में 1931 में फांसी दे दी गई, नेहरू जी, पटेल जी और राजेंद्र प्रसाद जी को गिरफ्तार कर लिया गया। तो लोग नाराज थे। इसी के दौरान ये पूरा जो प्रोटेस्ट था वो ऑर्गेनाइज किया गया था। पुलिस इस प्लान को लेकर अवेयर थी, तो उन्होंने पूरा एक बैरिकेटिंग कर रखी थी। 4000 लोग इकट्ठा हुए थे, उन्होंने पत्थरबाजी शुरू कर दी, पत्थर फेंके पुलिस वालों के ऊपर, और इन बिटवीन एक जो फ्रीडम फाइटर थे उन्होंने तिरंगा झंडा लहरा भी दिया जो थाना भवन था उसके ऊपर। जो पुलिस थी उसने इनडिस्क्रिमिनेट फायर किया, 75 राउंड फायर किए गए, 34 लोग जो फ्रीडम फाइटर्स थे वो शहीद हुए इसमें। और ऐसा कहा जाता है कि ये संख्या ज़्यादा भी हो सकती है, केवल 13 बॉडीज ऐसी थी जिन्हें हम आइडेंटिफाई कर पाए। तो इसे अब शहीद दिवस के रूप में रिकॉग्नाइज किया जाएगा। इसे वो रिकॉग्निशन इंडियन हिस्ट्री में मिला नहीं जो मिलना चाहिए था, जबकि माना जाता है कि जलियांवाला बाग मैसेकर के बाद ये सबसे बड़ा मैसेकर था जो अंग्रेजों ने भारत में किया था।
अगला आर्टिकल बात करता है नेटूर पेटी के बारे में। नेटूर पेटी असल में क्या है, तो एक तरह का, अ, ऑर्नामेंटल बॉक्स है। ऑर्नामेंटल बॉक्स मतलब जिसमें सजने संवरने का सामान रखा जाता है। तो इसकी खास बात यह है कि ये कंप्लीटली ब्रास से बनता है और केरल और तमिलनाडु में स्पेसिफिकली के इलाकों में काफ़ी प्रसिद्ध है ये, और पहले ये पूरी तरह एक ही लकड़ी का ये पूरा बॉक्स बनाया जाता था, लेकिन अब इसमें थोड़े चेंजेस आ गए हैं। तो काम की चीज़ ये है कि नेटूर पेटी क्या है। It is an ornamental handicraft box, काफ़ी प्रचलित हुआ करता था, ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट है केरला का स्पेसिफिकली ये, जिसको लेकर अभी इसको शायद और ज़्यादा मार्केट करने की आवश्यकता है ताकि ये अपनी जो पुरानी पीक है पॉपुलैरिटी की, इसको दोबारा टच कर पाए। तो इसमें लोग वैल्यूबल्स जो सोने हीरे जवाहरात होते थे वो भी रखते थे। ये बात हो गई यहाँ। ये कहाँ से आया है, तो नेटूर एक इलाका है जो एर्नाकुलम कन्नौर डिस्ट्रिक्ट केरला में भी है और तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु में भी है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं फायर रेडी फार्मूला के बारे में। तो यूएनईपी ने, यूएनईपी मतलब यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम ने बोला है कि ग्लोबल जो अभी गवर्नमेंट का सिस्टम है फॉरेस्ट फायर्स को लेके, वाइल्ड फायर्स को लेके, वो काफ़ी गलत तरीके से सेटअप है। इनका मानना है कि भविष्य में और ज़्यादा वाइल्ड फायर्स फैलेंगी। हमने देखा नैनीताल में, उत्तराखंड में, हिमाचल में, इन इलाकों में अक्सर जंगलों में आग लग जाती है। तो क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है तो ये नेचुरल है कि ये बढ़ेगा। तो वर्ल्ड ये जो हमारी यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम है, इसका कहना है कि आपको जो अपना पैसा खर्च करना चाहिए, प्लानिंग होनी चाहिए ऐसी होनी चाहिए कि 66% यानी एक तिहाई जो है आप प्रिवेंशन पे फोकस करो, ना कि रिस्पॉन्स पे। अभी तक ज़्यादा खर्चा रिस्पॉन्स पे किया जाता है, आग लग जाएगी तब बुझाने में कैसे खर्चा किया जाए, वो पानी कैसे डाला जाए उनके ऊपर, इस पे फोकस होता है सभी देशों का। इन्होंने कहा आपको ज़्यादा फोकस देने की ज़रूरत है प्रिपेयर्डनेस की, प्रिवेंशन की, रिकवरी के ऊपर, कि भाई आग लगी ही ना उसके लिए क्या किया जा सकता है, किस तरह से प्लानिंग की जाए, किस तरह से रिस्पॉन्स प्रिपेयर किया जाए ताकि आग बढ़े ना। आग लग जाने के बाद बुझाना बहुत मुश्किल है, उस पर खर्च करना ठीक है, पर उससे पहले आपको प्रिपेयर्डनेस और प्रिवेंशन पे फोकस करना चाहिए। Prevention is always better than cure, ये तो कहा भी जाता है। तो अभी जो फॉर्मूला है कुछ ऐसा है कि प्लानिंग पे एक परसेंट करो, प्रिवेंशन पे बत्तीस परसेंट करो, प्रिपेयर्डनेस पे तेरह परसेंट करो और रिस्पॉन्स पे थर्टी फोर परसेंट करो। तो रिस्पॉन्स से ज़्यादा प्रिपेयर्डनेस पे फोकस करने की बात की गई है। और अभी वर्तमान में जैसे पता ही है अधिकतर जो खर्च है वो रिस्पॉन्स में किया जाता है कि भाई कैसे आग को बुझाओ, जब लग जाएगी तो हम क्या करेंगे। इनका कहना नहीं प्रिपेयर करो कि आग लगने से पहले क्या किया जा सकता है, कि अगर हम ताल बना सकते हैं या कोई और तरीके हैं जिससे हम वो वाइल्ड फायर को प्रिवेंट कर पाएँ। तो इनका प्रोजेक्शन है कि 2050 तक 33% तक बढ़ोतरी हो जाएगी वाइल्ड फायर्स में जो हर साल होती है, और इक्कीस सौ में तो बावन परसेंट की बढ़ोतरी उन्होंने बताई है। तो इनका ऑब्जेक्टिव है कि भाई किसी भी तरह करके जो इंटरनेशनल और रीजनल वाइल्ड फायर्स होते हैं इनको कंट्रोल किया जाए, क्योंकि इसमें बहुत सारी फ्लोरा एंड फौना का विनाश होता है और वाइल्ड लाइफ का बहुत बड़ा नुकसान होता है। तो ये अगला आर्टिकल बात करता है लचित बोरफुकान के बारे में। इंडियन प्रेसिडेंट ने इस बार बोला है कि साल भर सेलिब्रेशन होंगी इनकी चार सौवीं जो जन्मदिन की वर्षगांठ है उसके उपलक्ष्य में। लचित बोरफुकान प्रसिद्ध हैं क्योंकि अहोम किंगडम के ये एक कमांडर थे। इनके अंतर्गत ही अहोम किंगडम ने मुगलों को हराया था इन 1671 epic battle of Saraighat. Saraighat की जंग में कमांड कर रहे थे अहोम किंगडम की तरफ से और इनकी ही लीडरशिप में मुगलों को हराया था। तो क्या चीज़ें आपको याद होनी चाहिए कि लचित बोरफुकान कौन है, एक अहोम कमांडर, किस वॉर के लिए रेलेवेंट है, बैटल ऑफ सरायघाट कब हुई थी 1671 और कहाँ हुई थी, तो on the banks of Brahmaputra on in Guwahati. तो इनको इनकी बहादुरी और इनके जो वॉर टैक्टिक्स थे काफ़ी प्रसिद्ध थे। गुरिल्ला वॉरफेयर हो गया, मिलिट्री इंटेलिजेंस हो गया, और ये सब चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने मुगलों को हराया था। एक और स्पेसिफिक बात थी इनकी कि इन्होंने एक अच्छी खासी नेवी डेवलप की थी। नेवी ऐसी जो ब्रह्मपुत्र रिवर जो है इतनी बड़ी, उस पर इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन, इनलैंड वॉरफेयर का भी इस्तेमाल करती थी। नदियों के ऊपर ही आपके सब बेड़े जा रहे हैं, तो समुद्र के अलावा इसका भी काम किया था। तो ये खास बात है कि इन्होंने नेवल एरियाज में काफ़ी इन्वेस्टमेंट करी थी, काफ़ी अच्छी अपनी फोर्सेस बिल्ड करी थी, और इसीलिए इंडिया के नेवल फोर्सेस को जब स्ट्रॉन्ग किया गया तो इनको एक इंस्पिरेशन की तरह देखा जाने लग गया कि भाई इंडिया को में उस समय में जब कोई किंगडम ऐसा था जो इनलैंड रिवर्स पे वाटरवेज का इस्तेमाल करता था लड़ाई के लिए और ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो अभी तो इंडिया को करना ही चाहिए। इसीलिए इन, इनके नाम पर एक गोल्ड मेडल भी है जो एनडीए के बेस्ट कैडेट को दिया जाता है, जो 1999 में शुरू हुआ था, ताकि वो बोरफुकान्स के जो उनकी बहादुरी है और जिनके सेक्रीफाइसेस हैं उनसे सीख सकें। पॉइंट ये है, कहाँ के कमांडर थे, किन से लड़ाई लड़ी, स्पेसिफिक खास बात क्या, नेवी पे उन्होंने काम किया था, हाँ किया था। इंडिया में बहुत कम लोगों ने क्या काम किया था, मुगलों ने भी नहीं किया था, ना ही मराठास ने किया था। तो it's a rare thing जो हमें पता होनी चाहिए।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल देवायत्नम के बारे में है। यूनियन कल्चर मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है देवायत्नम। ये एक प्रकार का कॉन्फ्रेंस रहा जो कि टेंपल आर्किटेक्चर जो इंडिया में है उसके ऊपर ऑर्गेनाइज किया गया। कर्नाटका के हम्पी में इसे आयोजित किया जा रहा है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत आता है, उन्होंने उठाई है इसे ऑर्गेनाइज करने की जिम्मेदारी। जो कॉन्फ्रेंस है वो इंडिया के टेम्पल आर्किटेक्चर की जर्नी को पोर्ट्रे करता है कि टेम्पल्स कैसे बनना शुरू होते हैं गुप्ता एरा में, उसके पहले क्या सिनेरियो था और फिर कैसे वेरियस स्टाइल्स डेवलप होती हैं, किस प्रकार से जो टेम्पल्स हैं उनका philosophical, religious, social, economic, technical, scientific, art या आर्किटेक्चरल एस्पेक्ट होता है, उसे एक्सप्लेन किया जा रहा है थ्रू दिस कॉन्फ्रेंस। इसमें जो डायलॉग है वहां पर टेम्पल्स के डेवलपमेंट और इवोल्यूशन की चर्चा की गई। उस हिस्से में यह भी बात की गई कि जो भारत में कई सारी स्टाइल्स हैं वो कैसे डेवलप हुई टेम्पल की, जैसे नागर, वेसर और द्रविड़, फर्दर कलिंगा और जो अदर टेम्पल स्टाइल्स हैं। क्या हाईलाइट्स रही इस कॉन्फ्रेंस की। हिंदू टेम्पल कॉम्बिनेशन है आर्ट और साइंस का। आपको बहुत सारे साइंटिफिक एलिमेंट्स इंडियन टेम्पल में मिल जाएंगे। इसमें शिल्प शास्त्र, वास्तुशास्त्र, ज्योमेट्री और सिमेट्री ये सब शामिल होते हैं जब टेम्पल का कंस्ट्रक्शन किया जाता था। तो कई टेम्पल्स आर्किटेक्चरल मार्वल के रूप में देखे जाते हैं। जो हम्पी में टेम्पल है उसे वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में यूनेस्को के जोड़ा जा चुका है। गवर्नमेंट ने होयसल टेम्पल जो बेलूर और सोमनाथपुर में है उनके लिए भी प्रपोजल दिया है यूनेस्को को कि वो इसे भी अपनी हेरिटेज लिस्ट में जोड़ लें। टेम्पल्स की तीन बेसिक स्टाइल्स हैं, नागर, द्रविड़ और वेसर। नागर स्टाइल आपको नॉर्थ इंडिया में प्रचलित मिलेगी, द्रविडियन सदर्न इंडिया में, और वेसर एक मिक्सचर है नागर और द्रविडियन स्टाइल का। एग्जाम्पल के तौर पे जो दशावतार टेम्पल है देवगढ़ यूपी का, इसे बनाया गया है नागर स्टाइल में, जो कि हिमालयन और विंध्यन माउंटेन्स के बीच में लोकेटेड है।
इसके अलावा कैलाशनाथ, कैलाशनाथा टेम्पल कह लीजिए जो कांची में है तमिलनाडु में, इसे द्रविडियन स्टाइल में बनाया गया है। ये कृष्णा और कावेरी नदी के बीच में मिल जाएगी। पापनाथ टेम्पल कर्नाटका का ये एग्जाम्पल है वेसर स्टाइल का, जो कि हाइब्रिड होता है नागर और द्रविडियन स्टाइल का। तो तीनों ही टेम्पल स्टाइल पर मैंने आपको एक एक एग्जाम्पल्स बता दिए हैं। बाकी इसके बारे में डिटेल्स आप आर्ट एंड कल्चर में तो पढ़ते ही हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नाथ द्वारा पेंटिंग के बारे में है। अभी हाल ही में एक बुक पब्लिक की गई जिसमें 60 मिनिएचर पेंटिंग्स हैं, ये उनका कलेक्शन है। ये पेंटिंग्स नाथ द्वारा पेंटिंग में काफी प्रोमिनेंट पर्सन गोलक लाल मेहता जी की है और एक ऐसे भी रहा जिसे अमित अंबालाल जी के द्वारा लिखा गया। नाथ द्वारा पेंटिंग की बात करते हैं तो ये स्कूल ऑफ आर्टिस्ट हैं जिस प्रकार की पेंटिंग को बनाते हैं। इसे नाथ द्वारा पेंटिंग इसलिए कहा जाता है because ये इमर्ज हुई राजस्थान के एक टाउन में, that is Nath द्वारा। इस नाथ द्वारा पेंटिंग स्टाइल को आप मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग का एक सबसेट बोल सकते हैं। उसी से मिलती जुलती पेंटिंग स्टाइल है। 17वीं से 18वीं सेंचुरी में ये डेवलप हुई एक मिनिएचर पेंटिंग के रूप में। इसकी कई सारी सब स्टाइल्स भी हैं जिसमें पिछवी पेंटिंग सबसे ज्यादा पॉपुलर है। नाथ द्वारा पेंटिंग में श्रीनाथ जी को पोर्ट्रे किया जाता है जो कि भगवान श्री कृष्ण का ही प्रतिरूप माने जाते हैं। एक बहुत ही फेमस पेंटिंग इसमें बनती है जिसमें भगवान श्री कृष्ण अपनी लास्ट फिंगर से गोवर्धन पहाड़ी को उठा लेते हैं। श्रीनाथ जी भगवान श्री कृष्ण का रूप हैं और इस रूप में उन्हें 7 साल के एक बालक के रूप में पोर्ट्रे किया जाता है। पिछवी पेंटिंग जो इसके सबसेट में सबसे ज्यादा पॉपुलर है, उसका मतलब यह है एक ऐसी पेंटिंग जिसे पीछे से हैंग किया जा सकता है, लटकाया जा सकता है। इसमें कई प्रकार की पेंटिंग्स बनाई जाती हैं जो कि क्लोथ और पोर्ट्रे के फॉर्म में होती हैं। तो एक आर्टिस्टिक अपील तो होती ही है, इसके अलावा भगवान श्री कृष्ण की जो स्टोरीज हैं उनको भी इन पेंटिंग्स के माध्यम से नेरेट करने की कोशिश की जाती है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.